सीड मदर ने किया ब्रह्माकुमारीज के मुख्यालय का विजिट सीड मदर के नाम से जाने जाने वाली राही बाई सोमा पोपेरे ब्रह्मकुमारीज मुख्याले पहुंची और उन्होंने ब्रह्मकुमारीज की मुख्य प्रशासी का राज योगिनी दादी रतन मोहिनी जी से मुलाकात की आपको बता दे कि राही बाई को BBC की 100 शक्तिशाली महिलाओं में शामिल किया गया है वह एक आदिवासी भारतिय महिला किसान और सन्वक्षन वादी है उन्हें 2019 में राष्ट्वपती के हातों पदमश्री और 2018 में नारी शक्ति पुरसकार भी मिला है हाला कि राही बाई पड़ी लिखी नहीं है लेकिन क्रिशी वैज्यानिक भी उनकी खेती बाड़ी के ज्यान को सम्मानित करते हैं वो जैवी खेती की अच्छी जानकार है इसके लिए उन्हें समय समय पर कई संस्थाए सम्मानित भी करती रही है राही बाई एहमदनगर जिले के एक कोंभालने की रहने वाली है उन्होंने बैफ फाउंडेशन की मदद से कुछ महिलाओं को लेकर एक कलसुबाई बिसंवर्धन समीती की स्थापना की है जिसके संस्थापक भी वे खुद है के साथ जुड़ी हुई है और मुझे बताने में नाज होता है कि आज जहां पर यह काम कर रहे हैं जहां पर भारत का पहला देशी पीच का बैंक खोला गया वो पदमस्री राहिबाई पोपेरेजी के छोटे से घर में खोला गया था तेन लगी तुमाला खुब आनंद जाला अनि खुब मोठा तेने आश्रवादे पन दिला का यह काम सोता साथी नहीं यह काम समझा साथी तो यह समझा साथी काम मोठा आशा तेने माल आश्रवादे जिला